हाई गाईज, वेलकम योः फ्रेट यूटुब चैनल, फेशल केर और सेल्फ प्लिस क्लिक सब्सक्राइब बटन एंवेल बटन फॉर लेटेस्ट वीडियो, इस एप्सुलुटली फ्री हेलो फ्रेंस, फ्रेंस आज मैं आपके लिए एक एसा मेर्ति पुर्मु जानकरी लेके आई हूँ, एसा एक राज लेके आई हूँ, जिसनों इस्टमाल करने से फ्रेंस, आपको ठोटल ब्यूटी मिलता है, यह आपको बहुत दिल तक खूशुट बनाके रखता है, आपको बह फ्रेंस, अमुटि प्रेंस अच्छा रहता है। विल को सबस करने स्कूशुटी क्लिए अमुट के लिए बहुत अच्छा रहता है। क्यूट क्याई होँ, और विल के ओत्राई, विल की तो दोस्तों पहली में अमूत की पत्ती को कैसे आप अपनी अपनी अर्पाधित बाल जहने को रोप सकते हैं उसके में इस्तेमाल किया जाते हैं वह मैं बताऊंगी आपका helpful बहुत जादा हो रहा है तो friends आज इसे अनुट के पत्ते को उठर दे इस्तेमाल करना शूर कर दे यह instead आपकी helpful को रोपता है कैसे रोपता है नोट कीजिए आपको एक मुट्टी अनुट के पत्ते यानि गौावा लिख लेना है उसको दो ब्लस पानी में उबाल लेना है उबाल के पानी जब तक न एक ब्लस बन जाए तब तक उबालते रहना है और उसके बाल पानी को ठंडा पानी से अपनी हार को फैर रोच नहानी के बाद रौश करना है इसमें प्रेंज आपका बाल जहनब बंड हो जाएगा इसको आप कॉंटिनूज शार दिन करेंगे तो साथ ही दिन में आपको इज़न मिख जाएगा जिसके आप फर्स्ट टाइम इस्तिमाल करते हैं फर्स्ट डेइंग देखिएगा आपका बाल हर रोच जितना जहता था उससे फाफिश सारा कम हो गया है और इसको आप हर रोच इसके बाल करेंगे तो दोस्तों आपका ग्यारफॉल जैसे ये वो की देगा ये तो गया फ्रिंस, गया फर्de के बारे में अभी माँ आती हमित के पक्ते कैसे काम करता है दोस्तों हम लोग को उमर बनने के साहरा साहरि स्किन मुर्म भूर्स हो जाता है जिसके बजी से हमों का उमर जादा भी ही लगता है तो उमर को एक जगा रोकने के लिए आपको स्किन को टाइटन करना चाहिए तो स्किन टाइटन के लिए दोस्तों हमुद के पत्ते राम बन दबाई का काम करता है इसको कैसे आप उस्तामाल करना है? जल्दी से नोट कर लीजिए इसके लिए दोस्तों आपको लेना है मुच्ची बर्ल, मूद की पर्टिक और उसके बाद उसको अच्छे से धो लेना है और धोने के बाद उसका पेस्ट बना लेना है आप गैंडर में पीसके भी इसका पेस्ट बना सकते हैं इसी भी तरीके से इसका पेस्ट बना ले और उसके बार इसके साथ थोड़ा आपको लेना है मुल्तानी मिट्टी आप एक फेस पैक लेडी कीजिए उसके लिए आपको लेना है मुल्तानी मिट्टी एक चमच और दो चमच अमूद पत्ते का पेस्ट इन दोनों को थोड़ा पाणी के साथ मिक्स्ट करें एक पैक जैसा बना लें और अपने फेस में इसको लगा कर आदा गंठा रटें आदा गंदे बार ठंडे पानी से अपने फेस को धोलें इस पेस पैक को आप हक्ते में ती कि आपका स्कीम जैसे खीच रहा है आपका स्कीम टाइट हो रहा है इसको लगाता हम थे में तीन से चाची से इस्टमाल करेंगे थे याओं बन जाएग। यॉँण खह यह आप इसको ज़र्व किया कीजिए इसके बाद श्रेंज आपको आपके खुब सुरी तो चांचांद मगाने के लिए आपके स्माइल बहुत हद तक काम करता है तो आपके स्माइल को बहुत दिन तक बरक्राइए अपने के लिए यानि आपका दाथ को टिकाओ रखने के लिए दाथ ना आपका गिरे बहुत दिन तक आपका दाथ अपने मसूरे के जगा यानि आपके पूमे रहे जाए आपका दाथ ना गिरे इसके लिए भी आप अमूत के पत्ते को इस्तिमाल कर सकते हैं अमूत के पत्ते मसूरे को गम को स्ट्रॉंग करने के लिए काम करता है तो इसके लिए दोस्तों आपको कैसे अमूत के पत्ते इस्तिमाल करना है और मैं बोल दे रही हूँ रियान से सुनिए दोस्तों आप अमूर की पट्टे को भूप में सुखा के उसका पाउडर बना लेना है और उसके बाद उस पाउडर से जैसे हम दो ब्रश करते हैं ऐसे ब्रश करना है या आप उनी के मदश से अपने गम में इसका मालिश कर सकते हैं एक से बेर मेंट के मसूर के साथ रहेगा आपका डाग गिरेगा नहीं और आपका डाग बहुत स्क्राउंग बन जाएगा तो इसको भी जयुक्या कीजिए बहुत दिन तर यॉंग बने रहने के लिए तो दोस्तों इसके बारे में जानकर लेकि आपको अच्छा लगा है तो मेरे वीडियो को और आप अपने वेल्दों के साथ वीडियो को शेर कर सकते हैं और आपने मेरे चैनल को अभी तुच सब्सक्राइब में किये हैं तो प्लीज सब्सक्राइब भी कर ले क्योंके दोस्तों मैं ऐसा और भी beauty tips, health tips आपके साथ एक के बाद एक share करती जाओंगी. तो आज के लिए दोस्तों इतना ही मैं की मिलूँगी कोई अच्छा सा beauty tips के साथ या health tips के साथ. Thanks for watching. Bye-bye.